आज हम बनाने जा रहे हैं jowarkiroti. इसके लिए लेंगे एक बाउल वाटर। पानी को गर्म करेंगे। पानी में बबल्स आने लगेंगे तब उसमें एक बाउल जवारी का आटा डालेंगे। गैस बंद कर देंगे और इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए, जितना हमने पानी लिया है उतना ही हमने जवारी का आटा लिया है। इस प्रकार अगर आप जवारी की रोटी बनाते हैं तो आपकी जो जवारी की रोटी बनती है एजेस से क्रैक नहीं होगी। आटे में से थोड़ा सा पार्ट लेके उसे अच्छे से मसलेंगे। ऐसे आटा थोड़ा सा स्प्रिंकल करेंगे। आटे का गोला बना के ऐसे उस पर रखेंगे और अपने हाथों में थोड़ा सा आटा लगाएंगे और किनारों पे ऐसे प्रेस करते हुए मूव करते जाएंगे। जब तक पतली रोटी ना बन जाए तब तक ऐसे प्रेस करते जाएंगे। इससे रोटी किनारों से क्रैक नहीं होगी। चैनल पे आप अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिए। ऐसे आप जितनी पतली रोटी चाहिए उतनी पतली रोटी बना सकते हैं। रोटी भी इससे बहुत सॉफ्ट बनती है। आप देख सकते हैं इसके एक साइड में ड्राई आटा लगा है। तवे पे रोटी डालते समय जो ड्राई आटे का साइड है वो ऊपर के साइड में रखेंगे। थोड़ा सा नॉर्मल पानी लेके ऐसे रोटी के ऊपर स्प्रिंकल करेंगे और ऐसे स्प्रेड करेंगे। तवा हमने पहले से ही गर्म करके रखा था और गैस की फ्लेम लो रखी है। पानी लगाने के बाद रोटी को हम एक से दो मिनट तक पकने देंगे। ऊपरी साइड का पानी जब सूख जाएगा तब हम रोटी को पलट देंगे। रोटी को अब दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। अब गैस की फ्लेम हाई करेंगे और रोटी को उसके ऊपर फूलने देंगे। देखिए कैसे रोटी फूल गई है। jowarkiroti को गर्मा-गर्म परोसेंगे। चलो मैं आपको दिखाती हूँ रोटी अंदर तक कैसे पकी है। ऐसे बनाई हुई रोटी चार पाँच घंटों के बाद भी सॉफ्ट ही बनी रहती है। अगर ये रोटी आप बाद में खाना चाहते हैं तो आप किसी कॉटन के कपड़े में इसे रख लीजिए। आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी तो please like, subscribe and share.